Hello everyone, welcome to our YouTube channel only UP triple S C. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बिल भी हिट कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस धातु की जानकारी सिंधु घाटी के लोगों को नहीं थी? टिन की, तांबा की, लोहा की या फिर सीसा की? तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कौन सिंधु घाटी की जो सभ्यता के जो लोग थे इनको किस चीज़ की जानकारी नहीं थी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, लोहा। लोहा जो है इनकी इस धातु की जानकारी जो है सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को नहीं थी। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित किस धार्मिक पंथ के अनुयायी दिगंबर और श्वेतांबर के रूप में दो भागों में विभाजित हो गए? बौद्ध, जैन, हिंदू या फिर सिख? तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन बी, जैन। जैन धर्म के जो अनुयायी थे या दिगंबर और श्वेतांबर के रूप में दो भागों में विभाजित हो गए थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, वह अभिलेख जिससे यह प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर था, वह कौन सा अभिलेख है? तो कलिंग का अभिलेख, अशोक का गिरनार अभिलेख, रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख या फिर अशोक का सोपरा शिलालेख। तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन सी, रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख जो है यह प्रमाणित करता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव जो है पश्चिम भारत पर था। क्वेश्चन नंबर फोर है, गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की थी, किसने की थी? नागभट्ट प्रथम ने, वत्सराज ने, हर्षवर्धन ने या फिर मिहिर भोज ने? तो गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना जो है या किसने की थी? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन ए, नागभट्ट प्रथम ने जो है गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जौनपुर नगर किसकी स्मृति में स्थापित किया गया था? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक या फिर अकबर? तो जो जौनपुर नगर था यह किसकी स्मृति में स्थापित किया गया था? तो यह जो है मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मुस्लिम लीग ने कब मुसलमानों के लिए अलग देश की मांग शुरू की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। अक्सर एग्जाम में आता है कि मुस्लिम लीग जो है इसने कब मुसलमानों के लिए अलग देश की मांग शुरू की थी? 1920 में, 1930 में, 1940 में या फिर 1942 में? तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन सी, 1940 में जो है मुस्लिम लीग ने जो है मुसलमानों के लिए अलग देश की मांग शुरू की थी। इसे आप लोग याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस गवर्नर जनरल ने अपने को बंगाल का शेर कहा था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे लिख लीजिएगा कि ऐसा कौन सा गवर्नर जनरल था जो बंगाल का शेर अपने आप को कहता था? Lord Cornwallis, Lord Curzon, Lord Warren Hastings या फिर लॉर्ड वेलेजली। तो अपने आप को बंगाल का शेर जो है कौन कहता था? तो यह जो है लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली जो है अपने आप को बंगाल का शेर कहते थे। क्वेश्चन नंबर एट है, विश्वविख्यात आईएनए मुकदमा में वकील कौन थे? भूला भाई देसाई, आसफ अली, सुभाष चंद्र बोस या फिर सी राजगोपालाचारी। तो विश्वविख्यात जो आईएनए का मुकदमा था इसमें वकील कौन थे? तो इसके वकील जो हैं भूला भाई देसाई थे। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अक्सर से पूछा जाता है कि विश्वविख्यात आईएनए मुकदमा में वकील कौन थे, तो इसमें जो है भूला भाई देसाई थे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना कब हुई थी? लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में, लॉर्ड लिटन के, लॉर्ड मेयो के या फिर लॉर्ड रिपन के? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है कि जो भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना कब हुई थी, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं आपको बता देती हूँ, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, लॉर्ड मेयो जो थे इनके कार्यकाल में है जो पहली बार जनगणना जो है लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। और लॉर्ड रिपन जो है इस, इन्होंने स्थानीय स्वशासन की स्थानीय स्वशासन शुरू किया था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा कि जो जनगणना जो है लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी और लॉर्ड रिपन ने जो है स्थानीय स्वशासन की स्थापना की थी। और जनगणना कब की जाती है? तो यह जो है हर दस साल पर की जाती है। लास्ट जनगणना जो है कब की गई थी? तो यह 2011 में की गई थी। अब कब करनी थी? अब 2021 में करनी थी, लेकिन जो है कोविड की वजह से नहीं हो पाई है। क्वेश्चन नंबर टेन है, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था। किसने सुनाया था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने, लॉर्ड कैनिंग ने, लॉर्ड बर्नहम ने या फिर लॉर्ड हरकोर्ट बटलर ने? तो इसका सही आंसर है गाइस, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में जो है लॉर्ड कैनिंग ने पढ़कर सुनाया था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, किस शहर में नोटर डेम का गिरजाघर अवस्थित है? रोम में, जेरूसलम में, पेरिस में या फिर वेनिस में? तो जो है नोटर डेम का गिरजाघर जो है कहाँ पर स्थित है? तो यह पेरिस में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, किस देश ने विश्व का पहला बीज रहित आम विकसित किया है? श्रीलंका, भारत, जापान या फिर ब्रिटेन? तो किस देश ने जो है विश्व का पहला बीज रहित आम विकसित किया है? तो यह जो है भारत ने विकसित किया है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, भारत ने जो है विश्व का बीज रहित आम विकसित किया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इनमें से किस देश को यूरोप का काक कॉक प्रिंट कहा जाता है? बेल्जियम को, चेक रिपब्लिक को, नॉर्वे को या फिर डेनमार्क को? तो इनमें से किस देश को यूरोप का काक प्रिंट कहा जाता है? तो यह जो है बेल्जियम को कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है गाइस। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सवाना घास का मैदान कहाँ पर है? अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में या फिर उत्तरी अमेरिका में? तो जो सवाना घास का मैदान है यह कहाँ पर है? यह जो है अफ्रीका में है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है? बासा परेस, जिब्राल्टर, डोवर या फिर बेरिंग? तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, जिब्राल्टर जो है या जो है जल संयोजी जो है यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है। और गाइस अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में अभी तक कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है? चौदह, पंद्रह, सोलह या फिर बाईस? तो जो हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची है इसमें प्रेजेंट टाइम में कितनी भाषाएं शामिल हैं? तो इसमें प्रेजेंट टाइम पूछा गया है, तो अभी जो है बाईस भाषाएं हैं। अगर पूछा जाता है कि यहाँ पे मूल संविधान में कितनी भाषाएं थी, तो मूल संविधान में जो है चौदह भाषाएं थी। फोर्टीन जो है मूल संविधान में थी और प्रेजेंट टाइम में बाईस भाषाएं हैं। और यह कौन सी अनुसूची में है? आठवीं अनुसूची में है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति शासन किसी राज्य में लागू होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अनुच्छेद तीन सौ अस्सी, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन या फिर अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस। तो कौन से अनुच्छेद के तहत जो है किसी राज्य में जो है राष्ट्रपति शासन लागू होता है? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन सी, तीन सौ छप्पन के तहत जो है किसी भी राज, राज्य में जो है अगर कोई भी राज्य अव्यवस्थित होता है तो उसमें जो है राष्ट्रपति शासन राष्ट्रपति लागू कर सकता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत।
क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य नहीं है? प्रधानमंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री, योजना आयोग के सदस्य या फिर भारत के राष्ट्रपति। तो आप लोगों को बताना है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य कौन नहीं है। तो इसमें से जो है भारत के राष्ट्रपति जो है या राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य नहीं है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारतीय संविधान के निर्माताओं ने स्व सरकार का संसदीय स्वरूप कहाँ से ग्रहण किया है? इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो स्व सरकार का संसदीय रूप है या कहाँ से ग्रहण किया है? यूएसए से, ब्रिटेन से, फ्रांस से या फिर तत्कालीन यूएसआर से, जिसे रसिया भी कहते हैं। तो जो है स्व सरकार का संसदीय रूप जो है कहाँ से ग्रहण किया गया है? तो यह जो है ब्रिटेन से ग्रहण किया गया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पच्चीस का संबंध किससे है? समता के अधिकार से, संपत्ति के अधिकार से, धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार से या फिर अल्पसंख्यकों की सुरक्षा से। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद पच्चीस का संबंध जो है या किससे है? तो इसका सही आंसर है गाइस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसे ज़रूर से याद रखिएगा कि जो है धर्म की स्वतंत्रता जो है यह अनुच्छेद ट्वेंटी फाइव में आती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। अगर पंचवर्षीय योजना में कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो, तो सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। तो इसका ऑप्शन है शक्ति और परिवहन में सुधार, गरीबी हटाओ, कार्य के लिए भोजन कार्यक्रम या फिर गरीबों की न्यूनतम ज़रूरतों को पूरा करना। तो जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी इसका उद्देश्य क्या था, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा गाइस। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी, गरीबी हटाओ जो है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो पांचवी पंचवर्षीय योजना जो है इसका उद्देश्य था गरीबी हटाओ। पांचवी पंचवर्षीय योजना जो है कब से कब तक चली थी, आप लोग इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि पांचवी पंचवर्षीय योजना जो है कब से कब तक चली थी। मैं आपको बता देती हूँ कि 1974 से 1979 तक तो जो है पांचवी पंचवर्षीय योजना चली थी। और इसमें जो है योजना का आकार कितना था, तो इसमें जो है योजना का आकार जो है उनतालीस तीन सौ तीन, मतलब उनतालीस हज़ार तीन सौ तीन करोड़ रुपए था पांचवी पंचवर्षीय योजना का आकार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, आरबीआई की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर हुई थी? बलवंत राय मेहता समिति, हिल्टन यंग, वी सी रामन या फिर बी और सी दोनों। तो आरबीआई की स्थापना जो है किस समिति की सिफारिश पर हुई थी? तो यह जो है हिल्टन यंग की सिफारिश पर हुई थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है गाइस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, अंत्योदय कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है? किसानों का उन्नयन, ग्रामीण गरीबों का उन्नयन, औद्योगिक मजदूरों का उन्नयन या फिर शहरी और गरीबियों का उन्नयन। तो जो अंत्योदय कार्यक्रम है इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य उद्देश्य था ग्रामीण गरीबों का उन्नयन। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, मुद्रास्फीति सबसे अधिक किसके लिए लाभदायक है? देनदार के लिए, मकान मालिक के लिए, बड़ा लेनदार के लिए या फिर सीमित आय वाला समूह के लिए? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन ए, देनदार के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, काली मुद्रा क्या है? या अवैध मुद्रा है, या जाली मुद्रा है, या गंदी मुद्रा या खराब मुद्रा है, या फिर या अवैध आय है जिस पर आयकर नहीं दिया जाता है। तो काली मुद्रा कौन सी है जिसे ब्लैक मनी भी कहते हैं? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन डी, या अवैध आय है जिस पर आयकर नहीं दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, प्रयोगशाला उपकरणों को बनाने के लिए उपयोग किया गया कांच कौन सा होता है? पायरेक्स कांच, कठोर कांच, मृदु कांच या फिर सुरक्षा कांच। तो जो प्रयोगशाला में जो चीज़ें निर्मित की जा, निर्मित की जाती हैं तो उसका जो है किस कांच से निर्मित की जाती हैं? तो वह जो है पायरेक्स कांच से निर्मित की जाती हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है गाइस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? पृष्ठ तनाव जो है बढ़ जाता है, पृष्ठ तनाव जो है घट जाता है, पृष्ठ तनाव जो है समाप्त हो जाता है या फिर अप्रभावित रहता है। तो साबुन को जल में घोलने पर जो है जल का पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो यह जो है पृष्ठ तनाव जो है घट जाता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है गाइज। गाइज अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आपको पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, दिया सलाई के विनिर्माण पर प्रयुक्त मूल तत्व होता है। तो जो माचिस होती है उसके ऊपर जो ब्राउन ब्राउन लगा होता है जिससे जो है आग जलती है वो किस तत्व का बना होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वह जो है फास्फोरस का या फिर मैग्नीशियम का या फिर सिलिकॉन का या फिर सल्फर का, किस चीज़ का बना होता है? तो वह जो है फास्फोरस का बना होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है कि दिया सलाई के विनिर्माण में प्रयुक्त जो मूल तत्व होता है वह फास्फोरस का बना होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, वेबसाइट के मेन पेज को क्या कहते हैं? Home page, browser page, search page या फिर बुक मार्क। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होगा कि जब हम लोग लैपटॉप खोलते हैं उसका जो मेन पेज होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे जो है होम पेज कहते हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है गाइज।
क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये है आज का लास्ट क्वेश्चन। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी हिट कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाएँ। तो आपको बताना है कि विटामिन ई जो ई जो है इसका रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल, रिबोफ्लेविन, पायरिडॉक्सिन या फिर टोकोफेरॉल। तो जो है विटामिन ई जो है इसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन डी, टोकोफेरॉल जो है विटामिन ई का रासायनिक नाम है और रेटिनॉल जो है विटामिन ए का है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो आपको पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep supporting guys, bye bye.